Hello friends, welcome back to our YouTube channel Vidya Mahasagar. स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल विद्या महासागर पे। आज हम पढ़ेंगे सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम यानी कि पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न, यानी कि कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके पेपर में आ सकते हैं, यानी कि पेपर में आने के जिनकी संभावना है। चैप्टर थर्टीन है कक्षा दस का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चाहे उत्तराखंड बोर्ड हो, CBSE बोर्ड हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक हो गया, तो चलिए तो चलिए बिना किसी देरी के हम ये वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता, कोई थ्योरम नहीं आती, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसके बारे में एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें ए, कुछ वो चीज़ें बताई गई होगी जो आप पूछ रहे होंगे। ठीक है, तो आप उसे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले क्वेश्चन देखिए जो आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन देखिए, a pen stand made of wood is in the shape of a cuboid. ठीक है, ये क्या कर रहा है कि एक पेन स्टैंड है, पेन स्टैंड है यानी कि जो एक जो पेन पेन होता है, पेन रखने वाला ऐसे करके रखना रखते हैं, उसमें नीचे पर से छेद होता है, उसमें से डालते हैं पेन। तो देखा ही होगा सभी ने, अ पेन स्टैंड है जो लकड़ी का बना हुआ है। ठीक है, is in the shape of cuboid, cuboid के शेप में। ठीक है, क्यूबॉइड बोले तो जिसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों अलग होती है, उसके शेप में कह रहा है वो। ठीक, with four conical depression, four conical depression मतलब जैसे देखो ये क्यूबॉइड का था ये वुडन बॉक्स जिसमें चार एक दो तीन चार ये कोनिकल डिप्रेशन है, ऐसे देखो ये ऐसे डिप्रेशन है, क्योंकि देखो ये पेन का जो ये नोक है, ये देखो ये जो है हमारा, ये जो हमारा शेप बनता है ना इतना सा, ये ये हमारा एक कोन टाइप का बनता है। तो ये कहते हैं कि फोर कोनिकल डिप्रेशन है, यानी कि चार कोन के ऐसे छेद बनाए गए हैं जिसमें पेन होती है। ठीक है, फिर उसके आगे the dimension of the cuboid are इतना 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 इतना। जो क्यूबॉइड की डायमेंशन है वो है fifteen centimetre, ten centimetre and three point five centimetre, यानी कि लेंथ ये है, ब्रेथ ये है, हाइट ये है, और जो रेडियस है ईच डिप्रेशन की, जो मतलब ये हर छेद है ना ये, इसकी जो रेडियस होगी यानी जो इसकी त्रिज्या होगी वो कितनी होगी, शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर, यानी कि zero point five centimetre, and the depth is four one point four centimetre. और जो इसकी गहराई होगी, जो ये गहराई है ना जितने नीचे तो पेन जाएगी वो है one point four centimetre. Find the volume of wood in the entire stand. तो हम कह रहे हैं कि इस जो ये पूरा है ना वुड, वुड का जो स्टैंड है इसमें वुड की वॉल्यूम कितनी होगी। देखो इसमें तो हमको बताया था कि क्यू क्यूबॉइड है, तो हम सीधे से कह देंगे कि क्यूबॉइड का एरिया निकाल देंगे तो हमारा वॉल्यूम आ जाएगा कि वुड कितना था। लेकिन नहीं, लेकिन आपको यहाँ पर ये देखना है कि इसमें हमने चार कोन निकाल रखे हैं जिनकी डायमेंशन ये और ये, जिसका रेडियस त्रिज्या यानी कि ये है और ऊंचाई हाइट 1.4 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो देखिए कैसे होता है, देखो सॉल्यूशन लिखा है। सबसे पहले मैंने क्या लिखा, गिवन फॉर क्यूबॉइड, मतलब फॉर क्यूबॉइड गिवन, क्यूबॉइड के लिए क्या दिया गया है वो लिखा है। ठीक है, तो मैंने इसे लिखा length L, breadth B, height H, यानी कि लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई। तो कितना हो गया देखो 15 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर और 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, समझ गए सभी लोग। सीधी सी बात है, जो जो क्वेश्चन में दिया था हमने वो चीज गिवन में लिख दिया। अब लिखेंगे हम फॉर कोनिकल डिप्रेशन, यानी कि जो ये डिप्रेशन है कोनिकल, जो ये कोनिकल डिप्रेशन है इसके लिए क्या दिया गया है, यानी कि रेडियस, त्रिज्या, हाइट, ऊंचाई कितनी कितनी दी है, 0.5 सेंटीमीटर की रेडियस है और 1.4 सेंटीमीटर की हाइट है, तो मैंने वो चीज़ यहाँ पर लिख दी। ठीक है, अब हम इसके क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे कि हमको क्या निकालना है, वॉल्यूम ऑफ वुड निकालना है। तो हम वॉल्यूम ऑफ वुड के लिए डिस्कस करेंगे। अब कैसे निकलेगा, जब वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड में से ये चार जो कोन है ना, जब ये पूरे वॉल्यूम में से ये चार जो कोन है इनका वॉल्यूम माइनस कर देंगे तो हमारा वुड का वॉल्यूम आ जाएगा, ठीक है। वही चीज मैंने यहाँ पर कर रखी है, देखो volume of cuboid minus four into volume of cone, यानी कि कोन का वॉल्यूम। और वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड पता है आपको क्या होता है, L into B into H, तो मैंने लिख दिया L into B into H, और वैसे ही फोर का फोर हो गया into volume of cone, cone का वॉल्यूम कितना होता है one upon three pi R square H, समझ गए सभी लोग। अब एल है फिफ्टीन, यहाँ पर से देखो L fifteen ten three point five, तो fifteen ten three point five लिख दिया, minus four one upon three ऐसा ही आया। पाई की वैल्यू क्वेश्चन में दी नहीं है कितनी रखनी है, तो हम ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रखेंगे। आर स्क्वायर कितना है, त्रिज्या कितना है जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि त्रिज्या का वर्ग कितना हो जाएगा zero point five into zero point five into height कितनी है, ऊंचाई कितनी है वन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ठीक है। समझ गए सभी लोग, एक बार देख लीजिए इसको, ठीक हो गया। फिर देखो टेन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पॉइंट हट जाएगा, यानी कि जो दशमलव है ये खिसक के इस साइड आ जाएगा, यानी कि पैंतीस हो जाएगा ये। तो पंद्रह गुणा पैंतीस माइनस फोर अपॉन थ्री, यानी कि चार बट्टे तीन गुणा बाईस गुणा जीरो दशमलव पाँच यानी शून्य दशमलव एक। अब एक ऐसे बात देखो, सात था यहाँ पर वन पॉइंट फोर था, तो सात से हमने इसको काटा तो सेवन से इसको काटा, सेवन टू जा फोर्टीन होता है, लेकिन एक पॉइंट है तो हमने यहाँ पर एक पॉइंट लगा दिया, ठीक हो गया। अब देखो ये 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 four into one upon three four upon three हो गया, ये ट्वेंटी टू ऐसी उतरा, ये भी ऐसी उतरा। अब zero point five into zero point करोगे तो जीरो पॉइंट टेन आएगा। अब दो पॉइंट है, जीरो पॉइंट टेन आता, लेकिन एक दो, दो पॉइंट है तो एक दो यहाँ से आया हमारा जीरो पॉइंट वन, ठीक है। फिर अगले स्टेप में इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया, फाइव ट्वेंटी फाइव आया माइनस फोर पॉइंट थ्री ऐसी लेना तो ट्वेंटी फाइव टू फाइव जो होता है वन हंड्रेड टेन, ये एक पॉइंट था तो पॉइंट लगा के इलेवन हो गया ये, और जीरो पॉइंट वन ऐसी रहा हमारा, ठीक है। फाइव ट्वेंटी फाइव फिर से हमने ऐसी उतार दिया, minus four upon four into eleven forty four होता है अपॉन थ्री, और जीरो पॉइंट वन को हमने ऐसे ही लिख दिया। फिर दोबारा से क्या किया अगले स्टेप में five twenty five minus four point four upon three, फिर अगले स्टेप में मैंने थ्री से इसको, इसको डिवाइड कर दिया, five twenty five minus one point four six six is equal to five twenty five minus one point four six आया, यानी कि जो हमारा वुड का वॉल्यूम था वो कितना हो जाएगा five twenty three point five four centimetre cube. कैसे हुआ, ऐसे ऐसे जैसे हमने किया, फॉर्मूला लगाया, सिंपल से फॉर्मूले में सारी वैल्यू रख दी और वैसे ही हमारा क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। अगर आपको कोई दिक्कत है तो एक बार आपको वीडियो को दोबारा से देख लीजिए, फिर भी आपको कोई कंफ्यूजन होती है यानी कि कहीं पर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट करके बताइए कि आपको कहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है, ठीक हो गया। तो चलिए बढ़ते हैं हम एक और अगले क्वेश्चन की ओर जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देख लेते हैं उस क्वेश्चन को भी। ये देखिए ये क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, तो देखो क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है a solid iron pole, a solid iron pole consist of a cylinder of height two twenty centimetre and base diameter twenty four centimetre. अब देखो ये जो डायग्राम दिख रहा है ना यहाँ पर, ये देखो ये इस टाइप का डायग्राम है। मैं आपको आपने जैसे मैं सिंपली बताऊं, आपने देखा होगा बिजली का पोल, बिजली का पोल नीचे पर थोड़ा चौड़ा होता है और ऊपर ऊपर को ज्यादा ज्यादा पतला होते रहता है। तो वही चीज है, ये कह रहे हैं कि एक पोल है आयरन का, लोहे का पोल है, ठीक है, सिलेंडर के शेप में, सिलेंडर के शेप में ये पोल है हमारा, ठीक है, जिसके इन्होंने हाइट दे रखी है टू ट्वेंटी ट्वेंटी सेंटीमीटर, यानी कि जो ये नीचे वाला पोल है ना इसकी हाइट दी है हमें two twenty centimetre and base diameter twenty four centimetre, यानी कि जो उसका व्यास है, उसके जो बेस का जो व्यास है, तले का व्यास जो है, वो चौबीस सेंटीमीटर है तो मैंने यहाँ पर चौबीस सेंटीमीटर लिख दिया, ठीक हो गया। फिर क्या है कि which is surmounted by surmounted मतलब उसके ऊपर जो रखा हो गया है, एक अनदर सिलेंडर रखा है जिसकी हाइट सिक्सटी सेंटीमीटर यानी कि उसके ऊपर एक और ये सिलेंडर रखा है, एक और बेलन, बेला, बेलन आकार की एक आकृति रखी गई है, जिसकी जो ऊंचाई है साठ सेंटीमीटर है, ठीक है। और एंड रेडियस एट सेंटीमीटर यानी और जो उसकी त्रिज्या है वो आठ सेंटीमीटर यानी कि मैं त्रिज्या की जगह इसका पूरा व्यास लिख दिया, आठ का दुगना कितना होगा, सोलह, उसकी व्यास हो जाएगी, ठीक है। तो कह देंगे find the mass of pole, यानी कि हमें पोल का जो है वो निकालना है मास, ठीक है। Given that one centimetre cube of iron has approx eight gram of mass, तो कह रहे हैं कि जबकि दिया गया है कि एक सेंटीमीटर क्यूब के आयरन में आठ ग्राम का मास होता है, ठीक है। तो हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले हम क्या लिखते हैं क्वेश्चन में, जो जब हम क्वेश्चन शुरुआत करते हैं सबसे पहले चीज लिखते हैं हम गिवन, जो जो हमें क्वेश्चन में दी गई होती है। तो हाइट ऑफ स्मॉल सिलेंडर यानी कि स्मॉल सिलेंडर की हाइट कितनी है, साठ, यानी कि एच वन कितना है हमारा, देखो साठ सेंटीमीटर है, ठीक है। और डायमीटर ऑफ स्मॉल सिलेंडर यानी कि जो छोटा वाला सिलेंडर है इसकी जो कितनी है, व्यास कितना है, तो सोलह सेंटीमीटर, यानी कि इसकी त्रिज्या क्या हो जाएगी, स्मॉल are से डिनोट कर रखा है हमने इसको, इसकी त्रिज्या हो जाएगी आठ सेंटीमीटर। वैसे ही बिग सिलेंडर की जो हाइट होगी, ये बड़े वाले की जो हाइट होगी वो कितनी है, देखो दो सौ बीस सेंटीमीटर, तो एच टू मान लिया हमने उसको। और उसके उसका भी बड़े वाले सिलेंडर का ही यानी कि बड़े बेलन का जो व्यास होगा वो कितना होगा, चौबीस सेंटीमीटर, चौबीस सेंटीमीटर है। और उसी का जो रेडियस ऑफ बिग सिलेंडर यानी कि जो इसी बड़े सिलेंडर है यानी कि बड़ा जो बेलन है उसकी जो त्रिज्या है वो कितनी है, चौबीस बटे दो यानी कि ट्वेल्व सेंटीमीटर। समझ गए। अब हमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलेंगे, यानी कि क्वेश्चन के अनुसार, प्रश्न के अनुसार हम क्या लिखेंगे, volume of pole. Volume of pole कैसे आएगा, जब इसके वॉल्यूम को और इसके वॉल्यूम को हम ऐड करेंगे तो हम कहेंगे हमारा वॉल्यूम। अब कुछ लोग, कुछ लोगों के मन में आ सकता है कि यार हमने जो ये इसका बेस है इसको माइनस करेंगे, नहीं, हम यहाँ पर इसका बेस माइनस नहीं करेंगे। यहाँ पर क्या कहा गया है कि जो एक बड़ा पोल है उसके ऊपर एक छोटा पोल रखा गया है। यहाँ पर ये नहीं कहा गया कि वो पहले से ही ऐसे जुड़े हुए थे, हमको बस कहा गया कि एक बड़े पोल ने, एक मान लो कि एक आपने एक बड़ा, एक बड़ा गिलास रखा, बड़ा गिलास मतलब एक बड़ा लोहे का टुकड़ा रखा, उसके ऊपर एक छोटे छोटे लोहे का टुकड़ा रख दिया। आप टोटल टोटल वॉल्यूम निकालोगे तो कुछ तो माइनस नहीं करना पड़ेगा हमें, और कहीं पर हमें माइनस करना पड़ा तो वहां पर कंडीशन भी दी रहती थी, ठीक है। तो यहाँ पर सीधे सीधे हो जाएगा, दोनों को वॉल्यूम को ऐड कर लेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ लार्ज सिलेंडर यानी कि पाई आर स्क्वायर एच, बड़े वाले को, बड़े वाले रेडियस हमने आर दिखा रखा है और हाइट कितनी है उसकी एच टू, और स्मॉल वाले की हाइट एच वन है और उसका रेडियस स्मॉल आर, ठीक है। तो हमने लिख दिया pi r square h one. अब दोनों में से पाई कॉमन था तो मैंने पाई बाहर ले लिया, r square h two plus r square h one, ठीक है। पाई यहाँ पर लिखा। और कैपिटल आर कितना है देखो बारह सेंटीमीटर यानी कि बारह का स्क्वायर गुणा इसकी हाइट कितनी है दो सौ बीस, तो दो सौ बीस लिख दिया, प्लस आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर क्यों लिखा, जो त्रिज्या है ना छोटे वाले सिलेंडर की वो आठ सेंटीमीटर है, तो यहाँ से लिख दिया आठ सेंटीमीटर, आठ का स्क्वायर इंटू साठ, क्योंकि जो छोटे वाले सिलेंडर उसकी हाइट कितनी है साठ सेंटीमीटर है, ठीक है। तो वहां से हम अपना कैलकुलेशन शुरू करते हैं। तो देखो पाई तो ऐसी रह गया, बारह का स्क्वायर कितना होता है वन फोर्टी फोर गुणा दो सौ बीस अस्सी रहेगा, प्लस आठ का स्क्वायर कितना होता है चौसठ इंटू सिक्सटी, यानी कि एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर, तो आ गया सिक्सटी, ठीक है, इतना आया सिक्सटी फोर इंटू सिक्सटी। तो जब आपस में इन दोनों पाई की वैल्यू लिख दी ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन और one forty four into two twenty किया तो इतना आया, और सिक्सटी फोर इंटू सिक्सटी किया तो थ्री एट फोर जीरो आया, ठीक है। ये मैंने सॉल्व भी किया है, बस मैं आपको यहाँ पर से ताकि आपके लिए वीडियो लंबी ना हो, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। आपको ये याद नहीं करना है कि मल्टीप्लाई करके कितना हुआ, आपको ये करना पड़ेगा मल्टीप्लाई, ठीक हो गया। तो देखो ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन है और जब मैंने इन दोनों को ऐड किया जीरो प्लस जीरो जीरो होगा, एट प्लस फोर ट्वेल्व होगा, टू कैरी वन हो जाएगी, तो सिक्स प्लस एट फोर्टीन होता है, प्लस वन फिफ्टीन का फाइव वन कैरी, तो वन प्लस थ्री कितना फोर प्लस वन फाइव, और जो थ्री है ये ऐसे ही उतर जाएगा, ठीक है। अब जब ट्वेंटी टू और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आया seven eight one four four zero point seven, और जब हमने सेवन से इसको डिवाइड किया तो हमारा आया three one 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 six three four point two eight six centimetre cube. अब हमें क्वेश्चन में क्या दिया है, देखो क्वेश्चन में हमें निकालना है कि मास निकालना है, पोल का मास निकालना है, जबकि हमें एक सेंटीमीटर क्यूब में एट ग्राम मास है, हमें ये बताया गया है। यानी कि मैंने लिखा for weight mass given, given that लिख देंगे यहाँ पर, ये जो हमें गिवन चीज है, गिवन दैट एक सेंटीमीटर क्यूब में आठ ग्राम होता है, यानी कि इतने टोटल सेंटीमीटर क्यूब में आठ से जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा कितना ग्राम आएगा, eight nine three zero seven four point two four gram आया, ठीक है। अब आपको हो गया हजार से, हजार से यहाँ पर डिवाइड क्यों किया, अब हजार से डिवाइड इसलिए करते हैं क्या ना, देखो ये चीज ग्राम में है, अगर आप इतना भी लिख के आओगे बिल्कुल सही होगा, लेकिन अगर आप केजी में लेंगे तो थोड़ा सा ठीक रहेगा, मतलब ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि आपने इतना लिखा और आपका आंसर गलत हो जाएगा, ये ग्राम में ये आपका आंसर हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा एक लाइन बढ़ा ली मैंने आपको समझाने के लिए कि कोई पूछ सकता है कि केजी में कैसे निकालते हैं। तो जब ग्राम को हम केजी में कन्वर्ट करते हैं तो हजार से उसका भाग करते हैं, यानी कि थाउजेंड से डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा eight nine three point zero seven four K G, zero seven four K G, यानी कि हमने इसको अप्रोक्स मान लिया, इस राउंड ऑफ किया तो एट नाइनटी थ्री बच रहा है, तो हमने मास ऑफ पोल कितना लिख दिया, एट नाइनटी थ्री के जी, ठीक है। इस तरीके से हम अगर तरीके से कैलकुलेशन करेंगे, जो क्वेश्चन हमें दिए गए हैं अगर हम उनको अच्छे से देखेंगे और धीरे धीरे करके उसका सॉल्यूशन करेंगे तो वो क्या कहते हैं, हमारा जो आंसर है वो जो सॉल्यूशन है बड़ी जल्दी से बड़े आराम से निकल आएगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर कीजिए, कमेंट करके बताएं आपको कहाँ पर समझ में नहीं आया, अगर समझ में आया तो आप नया टॉपिक हमें बता सकते हैं कि आप इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए, ठीक हो गया। और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को ताकि ऐसी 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 और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियो जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं उससे रिलेटेड आपको मिलते रहें, ठीक है। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए, आसपास साफ सफाई बनाए रखें, stay healthy, stay safe and stay reading, यानी कि पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए, मेहनत करना नहीं छोड़ना है क्योंकि पेपर बहुत जल्द आने वाले हैं हमारे, दो महीने कोई बात नहीं होती है, दो महीने कब गए आपको पता तक नहीं चलेगा, ठीक है। मेहनत करते रहिए, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, धन्यवाद आप सभी का।